Hey guys, hi, welcome back to my channel. मैं हूँ शाइनी। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कि मेरा जो YouTube का जर्नी है, मतलब YouTube starting से लेकर मेरा जो पेमेंट रिसीव करने का, तो मेरा जो पहला पेमेंट है वो मुझे कितना मिला है, मेरे इस मोनेटाइजेशन प्रोसेस में या पेमेंट रिसीव करने में मुझे कितना प्रॉब्लम फेस करना पड़ा, कितने दिन लगे मोनेटाइज होने में और क्या प्रोसेस आपको फॉलो करना है, सब कुछ मैं इन डिटेल में आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। ये वीडियो काफी हेल्पफुल होने वाली है, स्पेशली अगर आपका चैनल है तो आप डेफिनेटली इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए बिना स्किप किए। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और हाँ, मेक श्योर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और थोड़ा सा सपोर्ट कर दीजिएगा सब्सक्राइब करके। So let's get into the video. मैंने जब मेरा YouTube channel start किया था ना, तो 2018 में मैंने स्टार्ट किया था लगभग अक्टूबर मंथ में। और जब मुझे गूगल एडसेंस का पिन रिसीव हुआ था तो भी मुझे अक्टूबर मंथ में ही रिसीव हुआ था 2020 में। सो ये जो लंबा प्रोसेस है ना, ये काफ़ी ज़्यादा लंबा हो गया था, क्योंकि स्टार्टिंग में जब मैंने YouTube channel start किया था तो ऐसा नहीं था कि मुझे इनकम करना है, मुझे कुछ भी नॉलेज नहीं था कि YouTube से एडसेंस मतलब गूगल से आपको पेमेंट मिलता है, ये सब मुझे नॉलेज नहीं था। कितना थ्रेशोल्ड है, आपको कितना थ्रेशोल्ड पूरा करना है, बिल्कुल नॉलेज नहीं था। मुझे बस ऐसा लगा था कि मैं हर रोज वीडियोस क्रिएट करती जाऊंगी, तो मुझे अच्छा लगा था, बहुत अच्छा लगा था ये प्रोसेस, कैमरा के सामने बोलना और आप लोग काफी ज्यादा इंटरेक्ट करते थे। मैं अभी भी आप लोगों के हर comment का रिप्लाई करती हूँ, तो मुझे ये इंटरेक्शन, ये सब कुछ काफी ज्यादा पसंद आ रहा था, तो मैं हर रोज वीडियोस अपलोड करती थी। फिर मेरी दीदी की शादी थी, जिस टाइम मैं वहां पर गई तो मेरा ना थोड़ा सा गैप हो गया वीडियोस अपलोड करने में, तो मैं इनकंसिस्टेंट हो गई। That's why ना मेरे वीडियोस उस टाइम थोड़ा सा, मतलब मेरा चैनल थोड़ा सा पीछे रह गया, क्योंकि जब आप इनकंसिस्टेंट होते हो उसके बाद आपका अगर आप वीडियोस डालते हो तो थोड़ा सा आपका जो वीडियो है ना वो सर्च इंजन में उतना अच्छा से नहीं जाता है। ये YouTube का ही एल्गोरिथम है, आपको थोड़ा सा कंसिस्टेंट होना पड़ता है। और जो बेस्ट पार्ट है कि मेरे कोई भी रिलेटिव वगैरह, फ्रेंड्स, कुछ किसी को भी पता नहीं था कि मेरा एक YouTube channel है, क्योंकि मुझे काफी ज्यादा डर लगता था because I am a really good student और मैं टॉपर थी, और मुझे ऐसा फील होता था कि टीचर सब क्या सोचेंगे कि ये पढ़ाई छोड़कर ऐसा मेकअप और प्रोडक्ट रिव्यू वीडियोस करती है। तो I was really scared also, और मुझे कुछ डर भी लगता था। और उसके बाद से फिर जब मेरा थर्ड ईयर का एग्जाम हो गया तब मैंने Facebook पर शेयर किया कि हाँ, this is my channel और आप लोग मेरे चैनल को देख सकते हैं। तो ऐसे करके मैंने शेयर किया, वो भी एक साल बाद, मतलब 2019 में मैंने शेयर किया था। जब मैंने अपना चैनल शेयर किया अपने Facebook आईडी पर, उस टाइम मेरा काफी अच्छा खासा सब्सक्राइबर हो गया था। मैं वीडियोस क्रिएट करती गई करती गई, कुछ वीडियो मेरे वायरल हो गए। फिर 2020 में जब लॉकडाउन हुआ ना, तो मैं घर आई, उस टाइम मैंने बैक टू बैक काफी सारे वीडियोस अपलोड किए और 2020 से मुझे कोलैबोरेशन अपॉर्चुनिटीज भी मिलने लगे। मुझे काफी सारे ब्रांड्स के mail रिसीव होने स्टार्ट हो गए। सो 17 मई को मुझे गूगल की तरफ से एक mail रिसीव हुआ कि अप्लाई फॉर मोनिटाइजेशन, कि मेरा जो थ्रेशोल्ड है जैसे 1000 सब्सक्राइबर एंड जो 4000 वॉच आवर्स, तो ये मेरा थ्रेशोल्ड कंप्लीट हो गया था। तो गूगल की तरफ से मुझे 15th को रिसीव हुआ एक mail और 19th को जब मैंने अप्लाई किया मोनिटाइजेशन के लिए तब मुझे 19th को रिसीव हुआ कि you are approved for YouTube partners program and I was so happy. वो mail रिसीव करके इतना खुशी हुआ ना मुझे कि क्या बताऊं। सो वो मुझे 19th of May को रिसीव हुआ था। तो लगभग आप लोग कैलकुलेट कर सकते हैं कि 15 से 19, अभी कोविड का सिचुएशन था उस टाइम, तो थोड़ा सा टाइम लग गया मुझे, पर जनरली आपको 1 वीक के अंदर ही आपको अप्रूवल मिल जाता है कि आप अप्रूव्ड है या फिर आपका जो मोनिटाइजेशन अप्रूवल है वो डिनाई कर दिया गया। सो मेरा जो है वो अप्रूव्ड हो गया था क्योंकि मैंने अपने चैनल को बिल्कुल क्लीन रखा था, that's why. सो या ये हो गया था। उसके बाद ना मुझे लगा कि $100 थ्रेशोल्ड है आपको पेमेंट मिलने का। सो अगर आपका $100 थ्रेशोल्ड हो जाता है गूगल एडसेंस में, उसके बाद आपको पेमेंट रिसीव होगी। तो मुझे लगा $100 होने में काफी ज्यादा टाइम लगेगा, that's why मैंने ना ध्यान ही नहीं दिया और मेरा मोनेटाइजेशन डिसेबल हो गया क्योंकि मैंने अपना एड्रेस पुट नहीं किया था, कुछ डिटेल्स होते हैं जो मैंने पुट नहीं किया था, अपना अकाउंट नंबर भी नहीं दिया था, that's why. तो मुझे एक mail रिसीव हुआ कि your monetization has been disabled. तो मुझे बहुत डर लग गया था उस टाइम। बट वहां पर यह भी लिखा था कि आप अपने एड्रेस जो है, अपना बैंक अकाउंट जो है वो पुट कीजिए, उसके बाद प्रोसेसिंग होगा, वेरिफिकेशन होगी, फिर आपका जो मोनेटाइजेशन है वो फिर से एनेबल हो जाएगा। तो मैंने अपना जो एड्रेस है, अपना बैंक अकाउंट है, मेरा जो पूरा डिटेल्स है सब मैंने पुट किया अपने एडसेंस अकाउंट पर जाकर एंड फिर मेरा जो मोनेटाइजेशन है 2-3 दिनों में मेरा फिर से एनेबल हो गया था वेरिफिकेशन के बाद। तो गूगल और यूट्यूब अच्छे से वेरीफाई करते हैं कि जिसका यूट्यूब चैनल है आप वही सेम पर्सन है जो इसे एक्सेस करते हैं कि नहीं। फिर क्या हुआ, मैंने जब एड्रेस पुट किया ना तो मेरे एड्रेस वेरिफिकेशन के लिए एक 6 डिजिट पिन रिसीव होगा मेरे ही एड्रेस पे। तो वो पिन आने में 1 महीना लग जाता है क्योंकि मैं एक बहुत ही ज़्यादा छोटे शहर में रहती हूँ और वहाँ पर आने में थोड़ा सा टाइम लगता है। अगर मैं मेट्रोपॉलिटन सिटी में रहती जैसे कोलकाता या फिर मुंबई तो शायद जल्दी आ जाता, but 1 month is the maximum time. अगर आपको 1 मंथ के अंदर जब आप अप्लाई करते हैं, जब वहां पर दिखाता है कि एंटर your 6 digit pin, उस टाइम से लेकर अगर 1 महीने तक आपको रिसीव नहीं होता है पिन तो आप री अप्लाई कर सकते हैं। तो इसी तरीके से आप 3 टाइम्स री अप्लाई कर सकते हैं। अगर 3 महीने में भी आपको नहीं मिला तो फिर मुझे नहीं पता क्या करना है, वो प्रोसेस मुझे नहीं पता है क्योंकि मेरा जो है 1 महीने के बाद मुझे रिसीव हुआ था। तो मुझे लगभग 9 सितंबर को मुझे mail आया था कि हाँ आपका जो है वो इशू हो गया है, आप अपने नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस पे वो आ जाएगा 1 महीने के अंदर। तो अक्टूबर 9 को मेरा 1 महीने पूरा हो जाता अक्टूबर 9 तक मुझे बिल्कुल भी कुछ भी रिसीव नहीं हुआ था, पोस्टमैन घर पर आई ही नहीं। I was really scared. फिर मुझे लगा कि चलो 10th या 11th को मैं जाऊंगी और post office, nearest post office में मैं जाऊंगी और मैं खुद से चेक करूंगी क्या बात है। अगर नहीं रिसीव, उनको अगर कुछ भी रिसीव नहीं हुआ है तो मैं री अप्लाई करूंगी, क्योंकि मेरे पास और 2 चांसेस थे। बट जिस दिन मैंने ठीक किया था कि आज मैं जाऊंगी, उसी दिन मुझे मेरे घर पे पोस्टमैन आए और पोस्टमैन ने कहा कि हाँ, आपके घर में गूगल से लेटर आया है। He was also really happy और I can't explain you all मुझे कितनी ज़्यादा खुशी हुई जब मुझे ये लेटर अपने हाथ में मिला, because जब आपको कुछ अच्छा सा पेमेंट मिलता है ना तो जितना खुशी होता है, ये लेटर मुझे मिलकर उतना ही ज़्यादा खुशी हुई, because इसमें ना आपको पेमेंट वगैरह कुछ भी नहीं रिसीव होता। ये जस्ट एक पिन आपको 6 डिजिट पिन आपको रिसीव होता है जो आपको अपने गूगल एडसेंस अकाउंट पर डालना होता है। कई लोगों का ये मिसअंडरस्टैंडिंग है कि मुझे इसके साथ कुछ पेमेंट भी रिसीव हुई है, बट नो, आपका जो पेमेंट है वो आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर होता है। ये जस्ट गूगल का पिन है, ये जस्ट वेरिफिकेशन है। ये पिन आया मतलब आप गूगल पेमेंट के लिए बिल्कुल तैयार हैं। गूगल आपको हर महीने $100 थ्रेशोल्ड पर आपको पे करेंगे। So that's huge for me. और मुझे ये हाथ में लेकर इतना ज़्यादा प्राउड फील हुआ, इतना ज़्यादा खुशी फील हुई। और फिर मेरा जो है पेमेंट आने में थोड़ा सा लेट हो गया था, क्योंकि 25 नवंबर को मुझे रिसीव हुआ mail कि आपका जो पेमेंट है वो इशू हो गया है। और 29 नवंबर 6:20 PM मुझे मेरे बैंक की तरफ से एक मैसेज आया कि आपके अकाउंट में इतना रुपए ट्रांसफर हुआ है from Google. So I was really happy. और मुझे जो मेरा Firstpayment मिला है वो एक 5 डिजिट नंबर मुझे मिला है स्टार्टिंग में ही, मतलब कुछ ज़्यादा भी मुझे नहीं मिला, कुछ कम भी नहीं है, मेरे लिए it is a lot. So 5 digit का मुझे जो अमाउंट है वो मुझे रिसीव हुआ है। मेरा पहला पेमेंट एंड सेकंड पेमेंट भी मुझे आने ही वाला है। So I am really happy. ये जो गूगल एडसेंस पिन है, ये मैं जहाँ पर रहती हूँ ना वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ये छोटा एक टाउन है, तो वहाँ पर मुझे अगर एक महीना 2 दिन में रिसीव हो जाता है तो डेफिनेटली आपके शहर में भी रिसीव हो जाएगा। सो अगर आपने अप्लाई किया है then just wait for few days. अगर नहीं होता आप नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस में जाकर थोड़ा सा पता करिए। अगर फिर भी कुछ नहीं होता तो आप 2 टाइम्स फिर से अप्लाई कर सकते हैं, आप री अप्लाई कीजिए, डेफिनेटली हो जाएगा। सो that is it. मैंने जो मेरा मोनिटाइजेशन से लेकर मेरा जो first payment, I mean in short मेरा जो youtube journey है वो मैंने शेयर किया है आप लोगों के साथ। I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए अच्छा लगा। इसी तरीके का अगर आप इंटरैक्टिव काइंड ऑफ वीडियो देखना चाहते हैं या फिर Q&A देखना चाहते हैं तो नीचे comment करके आप पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ, सब्सक्राइब करके थोड़ा सा सपोर्ट भी कर दीजिए। आज के लिए इतना ही। Stay blessed, stay happy, bye.